शिक्षक नियुक्ति को लेकर प्रक्रिया जारी है, फॉर्म भरने में परेशानी आ रही है क्योंकि ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ रहा है, सर्वर स्लो हो जाता है, समय बहुत कम बचा हुआ है, अभ्यर्थी परेशान है। आ, सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त हम लोग Bihar माध्यमिक शिक्षक संघ के दफ्तर में हैं। हालांकि शिक्षक संघ के तरफ से सीधा कहा गया है कि जो शिक्षक हैं वो बिल्कुल फॉर्म नहीं भरेंगे, लेकिन फिर भी जो अभ्यर्थी फॉर्म भर रहे हैं सर, उनको बहुत तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। किस तरह से पूरे मामले को देखते हैं?
देखिए, Bihar सरकार की जवाबदेही है कि इस तरह से हौच पौच में, जल्दीबाजी में बिना विचार किए Bihar लोक सेवा आयोग पर लाद दिया, इतनी बड़ी जवाबदेही। एक साथ इतने लोगों के आवेदन आमंत्रित करना और फिर जो परेशान हैं, जो बेरोजगार हैं, उनके भाग्य भविष्य के साथ खिलवाड़ करना कि आपका सर्वर डाउन है। जब आप लाख से ज़्यादा लोगों को इनवाइट कर रहे हैं तो आपको उसके लिए व्यवस्था दुरुस्त करने की जवाबदेही लेनी चाहिए। आप इस तरह से विफल हो गए हैं। Bihar सरकार ने आपको इस तरह से अपमानित किया है, इसलिए आप फिर से Bihar सरकार को लिखिए कि हम एक साथ परीक्षा लेने में लाचार हैं। फिर उसकी व्यवस्था कैसे होगी? जो हमारे चार साढ़े चार लाख शिक्षक हैं वे तो आवेदन पत्र भर ही नहीं रहे हैं। और सुना है कि आपने जो वीक्षक के रूप में बहाली की योजना बनाई है, चार साढ़े चार लाख शिक्षकों को छोड़ करके, तो आप लाएंगे कहाँ से? अन्य सरकारी दफ्तरों से लाएंगे। क्या उनको इसकी इसका अनुभव है कि नहीं? पूरा हौच पौच आपने कर दिया है। इसलिए सरकार को इस नियुक्ति नियमावली पर पुनर्विचार करना चाहिए और हमारे पुराने शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा दे देना चाहिए। इससे दबाव भी घटेगा और जो सातवें चरण तक के अभ्यर्थी हैं वे भी योग्य शिक्षक पात्रता उत्तीर्ण हैं, उनको भी परीक्षा देने की जो घबराहट है, हड़बड़ाहट है, उनको बंद करवाइए और आठवें चरण से व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त करके परीक्षा लीजिए, कोई ऐतराज नहीं।
क्या ये हड़बड़ी में फैसला लिया जा रहा है ये सब?
एकदम हड़बड़ी, बिना विचारे जो करे सो पीछे पछताए, यही हड़बड़ी और अहम, सरकारी अहम, नौकरशाहों का अहम, ये अहम से पूरे Bihar की शिक्षा व्यवस्था को चौपट करने की जवाबदेही सरकार की है।
सर, आप लोगों ने पिछले दिनों मीटिंग भी की थी, एक साथ मीटिंग भी हुई थी आप लोगों की, क्या आगे रणनीति है? और चूंकि
नहीं, हम लोग तो ग्यारह को पूरे राज्य के हजारों हजार लाख से भी ज़्यादा संख्या होगी, ये हम लोग विधानमंडल के समक्ष बिना शर्त राजकर्म की दर्जा देने की मांग पर प्रदर्शन करने की सारी तैयारी हमारी पूरी हो चुकी है। शिक्षक आ रहे हैं और जो माननीय विधायक हैं, जो माननीय मंत्री हैं, उन पर भी नैतिक दबाव डालेंगे कि आप हमारी मांग को ये चार दिनों के सदन में उठाइए जोरदार ढंग से और सरकार को लाचार कीजिए कि वे मांगने के लिए विवश हो।
नहीं, मंत्री पर क्या दबाव डालिएगा सर? मंत्री जी तो खुद परेशान है विभाग,
हाँ, हाँ, मंत्री तो बेचारा पहले भी जो जो बातें मंत्री महोदय से हम लोगों की हुई थी वे सहमत थे वेतन विसंगति दूर करने के लिए, प्रोन्नति के लिए और हम लोगों को एक साथ राजकर्मी का दर्जा देने के लिए उनका प्रस्ताव उठा करके फेंक दिया गया मुख्यमंत्री कार्यालय में, वित्त विभाग में। शिक्षा विभाग का कोई प्रस्ताव माना ही नहीं गया। एक तरफा वित्त विभाग में बैठे हुए नौकरशाह और माननीय मुख्यमंत्री के सलाहकार ने सारा विभाग का प्रस्ताव को ठुकरा दिया।
मतलब शिक्षा मंत्री थे कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा जो आप लोग डिमांड।
निश्चित शिक्षा मंत्री जी हम लोगों के पक्ष में थे, सकारात्मक थे, लेकिन उनको इस तरह से अपमानित किया गया और आज तो और रोज रोज अपमानित किया जा रहा है।
चलिए, तो शिक्षा विभाग की अलग परिस्थितियां हैं, लेकिन इतना ज़रूर है कि जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं वो फिलहाल परेशान हो रहे हैं फॉर्म फिलअप करने के लिए। हालांकि ये बात अलग है कि माध्यमिक शिक्षक संघ अपने आंदोलन के रुख पर कायम है और आने वाले समय में बड़ा आंदोलन भी होने जा रहा है। देखना दिलचस्प होगा कि बीपीएससी कैसे हालात को संभालती है। कैमरा पर्सन फिरोज के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना।